हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओप्पो के ColorOS 13 Update के हिडन फीचर के बारे में, जिनके बारे में आप लोगों को यहाँ पर नहीं पता है। सो वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर आप लोग एक ओप्पो का डिवाइस है वो यूज़ करते हो और वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है और यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मेहनत लगती है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट हिडन फीचर के बारे में। तो सेटिंग एप्लीकेशन है उसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में सिंपली आप लोगों को यहाँ पर एडिशनल सेटिंग है उसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको सेकंड नंबर का ऑप्शन मिलेगा बॉल वाला, तो इसको ओपन करना है और आप लोगों को इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। अभी आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको एक बॉल टाइप का जो एनिमेशन है ना वो यहाँ पर मिल चुकी है। तो इस ऑप्शन पे जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे सो अलग-अलग चीजें है ना वो आप लोग यहाँ पर कर सकते हो। इसको उठा के चाहे तो आप लोग यहाँ पर रख सकते हो या फिर लेफ्ट साइड में रख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर रख दिया। और कंट्रोल सेंटर मेरे को यहाँ पर ऊपर से स्लाइड करना है, जो कि वन हैंड से करना काफी ज्यादा यहाँ पर मुश्किल है। तो सिंपली आपको इस पर यहाँ पर क्लिक, क्लिक करना है और आपका जो कंट्रोल सेंटर है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप लोग कंट्रोल सेंटर को यूज कर पाओगे। तो ये वाला ऑप्शन आप लोगों को आईओएस डिवाइस के अंदर अंदर मिलता है, जितने भी आईफोन है उनके अंदर मिलता है, लेकिन अब से आप लोग इसको अपने ओप्पो का जो डिवाइस है उसके अंदर भी यहाँ पर यूज कर सकते हो, जो कि यहाँ पर काफी एक अच्छी बात है। और इसको आप लोग कस्टमाइज भी कर सकते हो, जैसे कि टैब वन क्लिक के अंदर आपका यहाँ पर जो नोटिफिकेशन ड्रॉवर है, मतलब कि कंट्रोल सेंटर ओपन होना चाहिए या फिर लॉक स्क्रीन ओपन होनी चाहिए। तो take a screenshot, one handed one none, बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। और जब आप लोग डबल प्रेस यहाँ पर करोगे तो आपको क्या करना है, तो रिसेंट टास्क करना वो ओपन हो जाएंगे। जैसे आप लोग इस पे यहाँ पर डबल प्रेस करोगे तो आप लोग देख चुके हो रिसेंट मेन्यू है वो ओपन हो चुका है। और टच एंड होल्ड पे भी आप लोग कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मैं बहुत पीछे आ चुका हूँ, अभी मेरे को होम स्क्रीन है वहां पर आना है, तो क्लिक करके आप लोगों को रखना है और आप लोगों का जो यहाँ पर होम स्क्रीन है वो ओपन हो जाएगा। सो जरूर से आप लोग इसको यहाँ पर एक बार ट्राई कर सकते हो। अभी हम लोग बात करते हैं हमारे सेकंड हिडन फीचर के बारे में, तो वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। तो सिंपली सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है और home screen and lock screen को ओपन करना है। अब यहाँ पर ऑप्शन है swipe down on home screen, तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, शेल्फ, ग्लोबल सर्च और नोटिफिकेशन ड्रॉवर। तो अगर आप लोग यहाँ पर नोटिफिकेशन ड्रॉवर है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर स्लाइड करते हो तो आप लोग इसको डायरेक्टली यहाँ पर अपनी यहीं से जो स्क्रीन है ना उससे इसको यहाँ पर ओपन कर पाओगे। और अगर आप लोगों को यहाँ पर जो शेल्फ है उसको ओपन करना है तो उसको भी आप लोग यहाँ से ओपन कर पाओगे, जिसके अंदर आपको बहुत सारे काम के विजेट्स है वो मिल जाएंगे, वेदर, क्लॉक, कितने स्टेप्स आप लोगों ने यहाँ पर चले हैं और आपके फोन फ़ोन की बैटरी, ये सारी आप लोगों को चीज़ें मिल जाएगी। सो ये फ़ोन की बैटरी नहीं है, आपके फ़ोन की जो यहाँ पर स्टोरेज है वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। तो सिंपली आप लोग इसको ज़रूर से एक बार यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। वैसे मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो यूज़फुल रहेगा ना वो यहाँ पर रहेगा नोटिफिकेशन ड्रोवर, तो इसी को मैंने यहाँ पर इनेबल कर लिया है। बाकी आप लोग अपने पसंद से इसको ट्राई कर सकते हो। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कुछ यहाँ पर और चीज़ों के बारे में। तो जैसे कि यहाँ पर कीबोर्ड है उसको आप लोग यहाँ पर यूज़ करते होंगे। तो मान लो आप लोगों को न्यूमेरिकल नंबर है वो यहाँ पर लिख रहे हैं, तो कैपिटलाइज जो बटन है वहाँ से लाके आप लोगों को नंबर है वहाँ पर लाके इसको छोड़ देना है। सो इस टाइप से आप लोग यहाँ पर लिख पाओगे आपके नंबर, और आपको ज़्यादा कुछ यहाँ पर टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। और मान लो आप लोगों को यहाँ पर फाइव का हाफ नंबर है वो यहाँ पर लिखना है, तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा वन टू थ्री का, तो इस पे प्रेस करके रखना है। और जैसे कि सिक्स पे मैंने यहाँ पर क्लिक किया है तो फाइव का सिक्स का आप लोग यहाँ पर जो छोटा वाला नंबर है वो आप लोग यहाँ पर कुछ इस टाइप से लिख पाओगे। और एनिमेशन भी आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। सो इस टाइप से आप लोग यहाँ पर नंबर है वो लिख सकते हो इन सभी के। तो ये यहाँ पर आप लोगों को एक छोटा सा चेंज है वो यहाँ पर मिल जाता है। अभी बात कर लेते हैं सेटिंग एप्लीकेशन के बारे में। तो इसको ओपन करना है और यहाँ पर आप लोगों को वॉलपेपर एंड स्टाइल ऑप्शन है, इसको ओपन करना है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर ये ऑन होना चाहिए और सेकंड वाला जो ऑप्शन है उसको आपको ओपन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा trips and full food deliveries. तो सिंपली आप लोगों को इसको इनेबल कर देना है। जो भी फूड है ना वो हम लोग यहाँ पर ऑर्डर करते हैं उसकी आप लोगों को जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन है ना वो आपकी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है उसी के अंदर देखने को मिल जाएगी कि कितनी देर के अंदर यहाँ पर वो अराइव होने वाला है। तो ये आप लोगों को एक काफ़ी अच्छी चीज़ मिलती है और ये वाला फीचर आप लोगों को ओनली कलर ओएस के अंदर देखने को मिलता है। बाकी यूआई और और ओएस के अंदर आप लोगों को ये वाला ऑप्शन है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। अभी ये वाला जो हिडन फीचर है ना वो यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, लेकिन यार उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को ज़रूर से अपने फ्रेंड्स के साथ में यहाँ पर शेयर करना ताकि बाकी के जो यूजर हैं वो भी इस वीडियो को यहाँ पर देख सकें और हमारी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर हेल्प हो सके। तो एडिशनल सेटिंग है उसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको मोशन एंड गेस्चर का सपोर्ट मिलेगा, इसको ओपन करना है। स्क्रीन ऑफ गेस्चर है उसको आपको सिंपली ऑन कर देना है और ये जितने भी जो ऑप्शन है सभी को आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस टाइप से यहाँ पर ऑन कर देना है। तो ज़्यादा तो मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि ओ और वी, तो ये दोनों मैंने यहाँ पर एक बार रीड कर लिए हैं। जैसे कि हमारी लॉक स्क्रीन तो नहीं जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आ चुकी है और जैसे आप लोग यहाँ पर ओ लिखोगे आपका कैमरा है ना वो ओपन हो जाएगा। तो ये गेस्चर वाला जो सपोर्ट है ना वो आप लोगों को कुछ ही डिवाइस के अंदर देखने को मिलता है, तो आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो। और वी मैंने यहाँ पर लगा लिखा है तो फ्लैश लाइट है वो ऑन हो चुकी है, वापस से लिखा है फ्लैश लाइट ऑफ हो चुकी है। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, तो ऑन हो चुकी है और ओ लिखोगे तो आपका कैमरा है ना वो ओपन हो जाएगा। सो जादू जैसे टाइप का आप लोगों को यहाँ पर ये वाले जितने भी गेस्चर हैं वो मिलते हैं। बाकी यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन है ना वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, तो इनको भी आप लोग यहाँ पर एक बार ट्राई कर सकते हो। और बाकी जानकारी के लिए आप लोगों को ओप्पो का टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। और वहीं गाइज अगर आप अगर आप लोग ये अपने जितने भी आइकन है उनको चेंज करना चाहते हो तो होम स्क्रीन पे प्रेस करके रखना है, आइकन्स को ओपन करना है। और इस जो ऑप्शन है इसके बारे में मैंने आपको अपनी पुरानी वीडियोस के अंदर भी बता दिया है, तो काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता होगा, लेकिन बहुत सारे अभी भी यूजर हैं जो कि पूछते हैं कि मैंने ये वाले आइकन है वहाँ पर कैसे चेंज किए हैं। तो ये जितने भी जो ऑप्शन है ना वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और अगर आप लोगों को यहाँ पर ये पसंद नहीं आता है तो सिंपली आप लोगों को यहाँ से जितने भी जो आइकन है उनको यहाँ पर ऑफ कर देना है और आपके जो आइकन है वो वापस से पहले की तरह यहाँ पर हो जाएंगे। और मान लो ये वाला जो पेज है ना वो आप लोगों को विजिबल है, तो कई बार होता है जो कि हम लोग अपने जो प्राइवेट पेज है उनको यूज़ कर लेते हैं और इस टाइप से क्लोज कर लेते हैं और घर के कुछ मेंबर या फिर फ्रेंड लोग भी उसको चेक करते हैं तो उनको ये वाला पेज है वो शो करता है। तो शो नहीं करवाना है तो थ्री डॉट पे प्रेस करना है, हाइड कंटेंट आप लोगों को कर देना है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है कि क्या हम लोगों ने यहाँ पर लास्ट टाइम पे यूज़ किया था, और यहीं से आप लोग इसको ऑन भी कर सकते हो। तो गाइज वीडियो आप लोगों को कैसी लगी बताना कमेंट सेक्शन के अंदर, और फ्यूचर में अगर आपको इस टाइप की वीडियो है वो यहाँ पर और चाहिए तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। ऑलरेडी फोर्टीन थाउजेंड मेंबर है वो यहाँ पर ज्वाइन है, तो इसको ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।